Hello everyone, welcome back to my another vlog. मैं Arti Chauhan. तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आपने मेरा रोपने वाला vlog तो देखा ही होगा और मैंने धान का बीज उखाड़ा था वो भी देखा था, रोपा था वो भी देखा था। तो देखते ही देखते तीन चार महीनों में हमारे धान की फसल लग चुकी है और वो पक चुका है। और ये देखो पूरी औरों के खेत में भी, बहुत सारे खेतों में तो धान की फसल कट भी गई है और कितनों के खेतों में अभी फसल है और पूरी लहला रही है। इतनी अच्छी लगती है धान की फसल, लेकिन सबसे ज़्यादा मेहनत होता है ना इसी धान की फसल में होती है। आप तो अगर आपने मेरा vlog देखा होगा धान वाला तो आपको पता होगा कि कैसे मैंने बीज उखाड़ा था, फिर उसको कीचड़ कीचड़ किया था, फिर उसको कैसे रोपा था, वो आपने सब देखा होगा। <clears throat> तो फिर मैं अपने खेत में आई थी और ये मैं कंटिन्यू मैक्सिमम दो साल से गांव में रह रही हूँ, तो मेरे को ख़ास खेती आती नहीं है, लेकिन मम्मी ने बताया तो उस हिसाब से मैं कर रही थी। लेकिन जहाँ तक है एक दो बार में तो सब सीख जाते हैं, तो मैं भी सीख गई हूँ। तो ये था हमारे खेत की धान की फसल थी। आपने तो देखा ही था कि मेरे बीज कम पड़ गए थे, इसी वजह से मामा जी के वहाँ से लाए थे। तो ये जो मान मैंने बीज उखाड़ा था वो वाला बीज था जिसमें धान लग चुका है। देखो कैसे लटक रहा है, कितना प्यारा लगता है ना धान का। और अब देखना इसको अभी लेके इसको पुला पुला बनाएंगे, उसके बाद फिर इसको ऐसे बोझा बांधते हैं, उसके बाद फिर घर पे लाएंगे, फिर इसको किसी पटले पे रख के पीटेंगे। फिर मेरा जो धान था वो मैक्सिमम कट गया था और जो हरे हरे थे उसको छोड़ दिया, क्योंकि बेकार में उसको काटने से कोई फ़ायदा नहीं है। उसको दस पंद्रह दिन और रखेंगे, उसके बाद उसको काटेंगे। तो इधर मैं घर पे आई, मुँह हाथ धो के चली गई। और मैं आपको एक sad news बता दूं कि हमारा ना ना दीपावली सेलिब्रेट होगा और ना ही छठ पूजा, क्योंकि हमारे जो रिश्तेदार में यानी पड़ोसी में ना, हमारे खुद के रिश्तेदार हैं, तो उनमें ना एक दादाजी थे वो डेट कर गए हैं। तो ऐसे समय पे डेट किया कि आ, मतलब हम कुछ सेलिब्रेट
देबो पैसा टच हवे।
मिस करती है,
काहे?
कृपया पासवर्ड आएगा।
का?
बोल रही थी तेरे को A T M चलाना नहीं आता, रुपये पाँच सौ ही निकालने थे, लेकिन देख बोला है A T M में दे। मैंने इसे अपना लिस्ट छीन लिया क्योंकि मेरा बाकी का जो पैसा शेष था वो देख लेता, फिर मेरे से बार बार वो मांगता, इसलिए मैंने उसका अपना बाकी का पैसा देखने नहीं दिया।
उसके बाद फिर मैंने बोला भाई कुछ खिला दे, क्योंकि घर पे तो कुछ खा नहीं सकते हैं। तो फिर हमने खाया और घर के लिए कुछ सब्जी वब्जी ली। फिर भाई बोला है कि बाइक में पेट्रोल नहीं है, तो हर बार जब भी मैं बाहर आती हूँ तो बिना पेट्रोल के <clears throat> sorry बिना पेट्रोल भराए हम घर पे जाते ही नहीं हैं, चाहे वो सौ का भरा हो चाहे डेढ़ सौ का। तो उसके बाद हम पेट्रोल पंप पे भराए, पेट्रोल भराए। अब की बार दूसरे पेट्रोल पंप पे आए तो ये देखो थोड़ा तीन चार बजे का समय था, देखो कितना भीड़ चल रहा है। वैसे भी छठ पूजा का टाइम है तो बहुत ज़्यादा भीड़ चलेगा। सब शहरों से गांव में आते हैं छठ पूजा, क्योंकि हमारे बिहार में सबसे फेमस है छठ पूजा। छठ पूजा के बिना मतलब ये इतना बड़ा पर्व है ना कि आजकल हर कोई जानता है। ये पोस्टर देख लो, ये है खुशबू काजल ऑफिशियल का, जो कि मेरी मामा की बेटी है। उसका भी सपोर्ट किया करो, क्योंकि उस जो मेरे मामा जी है ना, आज वो छः सात साल पहले डेथ कर गए थे, और जो उनकी सिंगल मदर है मेरी मामी जी, वो उनको पालती है और वो भी मेरी तरह वीडियो music वीडियोस पे काम करती है। आजकल वो कॉमेडी वीडियो पे काम कर रही है। तो आप उसके वीडियो देखा करो, मैं उसका है ना लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। और ये चौराहा था, आप दीपावली के दिन यहाँ जादू जादू छू करेंगे सब, क्योंकि गांव में आपको तो पता ही है, अगर कहीं सिंदूर भी गिर जाए ना तो उसको कोई लांघता नहीं है। तो वही मैं अपने भाई को बता रही थी, राजा चौराहे पे संभल के चलना, क्योंकि कोई मजाक में तो कोई सीरियसली कर लेता है, क्योंकि आपको तो पता है मैं दोस्त कम और दुश्मन ज़्यादा है, पता नहीं क्यों, बट फिर भी। और इधर देखो शाम हो रखी थी तो कितना क्यूट सूरज दिख रहा था यार, I love it, कितना प्यारा लगता है। और उधर एक दीदी थे, वो बाइक चलाना सीख रही थी। और आपको बता दूं कि अब धान के फसल कटने के बाद आलू की फसल बोई जाती है, इधर बो भी दिया है। और बैकग्राउंड पे ध्यान मत देना, क्योंकि ये जो मेरा भाई है ना कमीना, song चला रहा है, तो वो इस पे दिक्कत आ गई। तो इधर मेरी मम्मा बाहर के बाहर बैठी गई। तो आज के लिए इतना ही, लव।